दोस्तों घर के नमक के डिब्बे में चुपचाप रख देना, ये गुप्त चीज माता लक्षमी जी के आशिरवाद से आपके जीवन में होगी, धन की वर्षा और बन जाओगे आप धनवान, दोस्तों, सबसे पहले तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के हमको ये बताईए, क क्योंकि जिस उपाई के बारे में आज आपको हम बता रहे हैं, उस उपाई में केवल आपको नमक के डिब्बे में वा गुप्त चीज चुपानी है, जिसके बारे में तंत्र शास्तर में लिखा हुआ है, और वहां गुप्त चीज जैसे ही नमक के डिब्बे में आप मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी, बलकि आपके जीवन आपको सुख सम्रिद्धी धन, दोलत, एश्वरे की प्राप्ती होगी। एक बात तो समझ लीजे दोस्तों, एक व्यक्ति के घर में जो नमक का डिबबा होता है, वह सीधे सीधे उस व्यक्ति के आर्थिक स्थिती से संबंध रखता है। तो आपके जीवन में कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है, किन्तु दूसरी तरफ यदि आप नमक को लेकर के वह उपाय करते हैं जिसके बारे में तंतर शास्त्र में लिखा हुआ है, तो मान के चलिए दोस्तों ना केवल आपकी तिजोरी धन से भर होगी यहां तक कि आपके आने वाली साथ पीडियां भी धन पर राज करेगी। तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक बिना भगाय देखिएगा, क्योंकि नमक एक बहुत साधारन सी चीज है और नमक लगभग हमारे भारत में हर घर में होता है। आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रोप पाएंगे। दोस्तों बहुत ध्यान से सुनो माता लक्षमी जी को प्रसंद करना है। तो तंत्र शास्त्र के अनुसार आपको नमक के उपाय करने चाहिए जो आपको हम बता रहे हैं। और यह उपाय यदि आपने सही मुहर्द पर कर लिया तो ना केवल आपके बलकि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमतकारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। ना केवल आपको आपके पूरे परिवार को लक्षमी का वो वर्दान और वो आशिरवाद मिलेगा जिसके पश्चात आप लोगों के जीवन में आप लोग बहुत ही आगे जाएंगे बहुत ही सफल होंगे। इसलिए यदि आप चाहते हैं कि माता लक्षमी की कृपा सदैव आपके और आपके परिवार पर बनी रहे। माता लक्षमी के आशिरवाद से आप बहुत ही उन्नती करें बहुत ही आगे जाएं। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाए और तुरंट लिख दीजिए महालक्षमी जी की जाए। स्थिति को भी तर्शाता है। यहां तक कि वेद पुरान में तो साफ साफ लिखा हुआ है कि यदि नमक का डिब्बा खाली रहता है तो उस घर की बरकत नहीं होती है। और जिस घर में भी नमक का सही प्रकार से उपाय किया जाता है। उस घर की बरकत भी होती है उस घर की उन्नती भी होती है। और उस घर पर सदैव सकारात्मक उर्जा का वास रहता है। दोस्तों हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि नमक को ले करके वो कौन-कौन बाते हैं जिनका आपको विशेश करके ध्यान रखना चाहिए ताकि रोजमर्रा की जिन्दगी में आने वाली परेशानियों से आप सदैव मुक्त रहे दूसरी तरफ हम आपको नमक के उन उ अपने परिवार के भले के लिए देखेगा सबसे पहले उपाय जो हम आपको बता रहे हैं वो है दरिद्रता से मुक्ती पाने का महा उपाय मान लीजिए आपके घर पर दरिद्रता ने पैर पसार लिए हैं आपके घर में जितने भी लोग हैं उनकी आपस में बनती नहीं है आपके घर के जितने भी लोग हैं वह जो भी काम करते हैं उस काम में बहुत सारी परेशानिया आती हैं बहुत बाधाएं आती हैं आपके घर की उन्नती और बरकत पूरी तरह से रुप चुकी है तो उपाय कीजे जो आपको बता रहे और यह उपाय करने के पश्चात मान के चलिए ना केवल आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा बलकि आपके घर की बरकत भी होगी आपके घर की उन्नती होगी आपके घर के प्रत्येक सदस्य अपने जीवन में बहुत ही सफल होंगे, बहुत ही आगे जाएंगे देखिए गुरुवार छोड़ करके युदि आप किसी भी दिन अपने घर पर पोचा लगाते हैं तो पोचा लगाने वाले पानी में बस एक चुटकी सेंधा नमक डाल दीजिएगा, दोस्तों गुरुवार के दिन कभी भी घर पर पूचा नहीं लगाया जाता है यदि आप गुरुवार के दिन अपने घर पर पूचा लगाएंगे, तो इससे आपके घर पर नकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा गुरुवार को छोड़ करके आप किसी भी दिन घर पर जब भी पूचा लगाएं, उस पानी में हलका सा सेंधा नमक डाल दीजिएगा और उसी पानी से पूरे घर का पूचा लगाएगा यदि आप ऐसा करते हैं, तो मान के चलिए जब भी आप पूचा लगाएंगे आपके घर की जो भी नकारात्मक शक्तिया होंगी, उनका नाश हो जाएगा और आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा और जिस घर में भी सकारात्मक उर्जा का वास होता है उस घर में माता लक्षमी जी अवश्य ही बात करने जाती है और उधर की बरकत भी होती है उस घर की उन्नती भी होती है मान लीजिए आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है आप मेहनत करते हैं आप परिश्रम करते हैं परंतु उनका फल नहीं मिलता है आप देख रहे हैं आपकी जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ती चल रही है तो यह महा उपाई कीजिए जो आपको हम बता रहे हैं और यहां उपाई यदि आपने सही महूर्थ पर सही क्रिया अनुसार कर लिया तो मान के चलिये ना केवल आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा बलकी धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे आपके जीवन में धन की जो फाल्तु खर्च हो रही है वो खर्ची पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी आपको क्या करना है? ब्रहस पतिवार के दिन ही आपको यह उपाय करना है ब्रहस पतिवार के दिन सोने से पहले एक काम कीजिएगा एक साधा सा कांच का गिलास लीजिएगा उसमें भर लीजिएगा आप लोग गंगा जल गंगा जल मार्केट में 20-25 रुपे का मिल जाएगा गंगा जल भर लिया अब आपको एक चम्मच सफेद नमक उस गंगा जल में डाल देना अब इस एक गिलास पर गिलास दोस्तों कांच का होना चाहिए इस बात का विशेश करके ध्यान रखिएगा इस गिलास पर आपको उपर से लाल कपड़ा ढख है और लाल कपड़े को बांध देना है आगे से आप किसी गिलास पानी कमरे में किसी भी दिशा में रख दीजिए जिस कमरे में आप ज्यादा समय बिताते हैं केवल इतना भर करना है आपको यह उपाय अपने कर लिया हर 15 दिन के पश्चात पानी को बदलते रहे और एक चमच नमक डालते रहे यदि यह उपाय आप ब्रहस पतिवार से शुरू करते हैं और हर 15 दिन पर उस पानी को बदल करके उसमें एक चमच नमक डाल देते हैं यकीन मानिये आपके उपर कोई ऐसा दोश होगा कोई ऐसी दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपको आपकी मेहनत का फल नहीं मिल पा रहा था वो दोश हट जाएगा और आपके जीवन में आज जो मेहनत करेंगे जो परिश्रम करेंगे आपको उसका फल भी मिलेगा और आप अपने जीवन में बहुत उन्नती करेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था दोस्तों वीडियो लाइक करना मत भूलिए अब दोस्तों आपका उपाय बताने जा रहे हैं या उपाय है उग्रक रह को शांत करने का उपाय मान लीजिये आपके उपर शनी दोश है आपके उपर मनी मंगल है आप इस चीज को लेकर के बड़ा परिशान है आपके जीवन में बड़ी स्थिती खराब होती चली आ रही है तो आपको क्या करना है? बस आप लोग याद कीजिए मंगलवार के दिन या शनिवार के दिन आप जब भी दही खाए तो उसमें आधा चमबच काला नमक मिला कर खाएं दोस्तों इतना यदि आप करते हैं तो आपके उपर जो भी शनि दोश है, मंगल दोश आपके साड़ी साती चल रही है कोई भी ऐसी परेशानी उसका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा देखिए दोश कभी भी समाप्त नहीं किया जा, परन्तो दोश के प्रकोप को कम किया जा सकता सकता है और यदि आप शनिवार को और मंगलवार को दही खाते वक्त उसमें थोड़ा सा काला नमक मिला करके उसका सेवन करते हैं मान के चलिए आपके उपर जो भी दोशी होंगे उनके प्रयोग लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएंगे अब आपको जो अगला उपाई बताने जा रहे हैं वह है दुर्भाग्य से मुक्ती पाने का उपाई मान लीजिए आप हैं कि आपका दुर्भाग्य आपके जीवन में सदैव के लिए दूर चला जाए और आपको आपके भाग्य का साथ मिले तो यह महा उपाई कीजिए जो आपको हम बता रहे हैं और यह उपाई करने के पश्चात अवश्य ही आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा देखें ब्रिहस पतिवार को छोड़कर के बस यह उपाई आपको प्रतिदिन करना होगा और यहां उपाई आपको कम से कम 21 दिन तक करना होगा 21 दिन ब्रहस पतिवार छोड़ कर करें लोगों को जब सुभस नान कर रहे हो तो नहाने वाले पानी में एक चम्मच सफेद नमक मिला दीजिए उसके पश्चात नहीं ये यदि आप ऐसा लगातार 21 दिन कर लेंगे तो जो भी आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था उस दुर्भाग्य से आपको मुक्ती मिल जाएगी और आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा जिसके पश्चात आप जो भी कार्य शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी आशा है कि आज की इस प्रस्तोती में बताई गई जानकारी आपको इच्छे से समझ आ गई होगी वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवशे करें थेंक यू